Hello friends, welcome to my channel. I am dietitian Smita Singh. Friends, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक सिंधी रेसिपी जो है सिंधी लोगों की बहुत ही फेमस डिश dal pakwan. dal pakwan Sindhi लोगों को बहुत ही पसंद होते हैं और ये और लोगों को भी बहुत पसंद आता है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बनाने में बहुत ही इजी है लेकिन बहुत ही टेस्टी है। और मेरे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक और शेयर भी कर लीजिएगा। साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा क्योंकि मेरा जब भी नया वीडियो आए तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे।
dal pakwan बनाने के लिए पहले पकवान का डो बना लेते हैं। इसके लिए मैं 4 कप मैदा ली हूँ। आप चाहे तो आटा आधा और आधा मैदा ले सकते हैं, लेकिन प्रॉपर रिजल्ट मैदा से ही बनता है। और 1 चम्मच अजवाइन ली हूँ जिसे ओहा भी बोलते हैं, और हाफ चम्मच कलौंजी ली हूँ। और टेस्ट के हिसाब से नमक ली हूँ, मैं 2 चम्मच नमक डाली हूँ और इसमें 4 टेबलस्पून तेल डाली हूँ। कुकिंग ऑयल जो भी है आप डाल सकते हैं इसमें। और इसे प्रॉपर मिलाना है कि पूरी तरह से ये जो ऑयल डाली हूँ ये मैदा के ऊपर कोटिंग हो जाए। और यही प्रोसेस बहुत इंपॉर्टेंट होता है फ्रेंड्स, इसलिए इसे अच्छी तरह से मिला के और आप हाथ में इसे दबा के देखेंगे तो ये एकदम एकदम लड्डू जैसा मुट्ठी बन जाएगा। ये देखिए एकदम लड्डू जैसा बन रहा है ना, ये होना चाहिए। अभी इसमें पानी पहले 1 कप पानी डालती हूँ, उसके बाद 1/4 कप और पानी लगेगा।
टोटल
इतना पानी आप अपने हिसाब से डालिए और मैदा पे डिपेंड करता है कि कितना पानी लेता है। और इसे टाइट डो बनाना है, एकदम सॉफ्ट नहीं, एकदम टाइट डो बनाना है, जैसे समोसा का बनाते हैं उस तरह से पराठा का टाइट डो बनाना है। ये देखिए इस तरह से बना के और हल्का सा तेल लगा के इसे अच्छी तरह से मसल के और इसे ढक के हम 15 से 20 मिनट तक रख देंगे ताकि मैदा फूल जाए अच्छी तरह। ढक के रखने के बाद हम लोग इधर पहले दाल बना लेते हैं। दाल बनाने के लिए मैं चने की दाल ली हूँ क्योंकि ये चने की दाल से ही बनती है। तो 1 कप मैं चने की दाल ली हूँ, इसे भिगो के 3-4 घंटे तक मैं रखती थी। और इसे प्रेशर कुकर में डाल के नमक और हल्दी, सिर्फ नमक और हल्दी डाल के 4 व्हिसल लगाएंगे और इस तरह से पक, ये देखिए पूरी तरह से पक गया है। अभी एक तड़का लगाने के लिए एक पैन लेते हैं और पैन में 1 चम्मच तेल डालती हूँ और तेल डाल के गर्म हो जाता है तो इसमें 1 चम्मच जीरा डाल देती हूँ। जीरा जब चटकने लगता है तो मैं हरी मिर्ची को बारीक काट काट के 1 चम्मच डाली हूँ। 3 से 4 चम्मच हरी मिर्ची है ये। और ये डालने के बाद मैं 1 चम्मच मतलब 1 इंच के बराबर मैं अदरक ली हूँ, उसे बारीक काट ली हूँ और बारीक काट के मैं इसे डाल देती हूँ। तो ये अदरक और मिर्ची को थोड़ा सा भून लेते हैं और इसके बाद मैं हींग डालती हूँ। हींग पहले नहीं डालती हूँ क्योंकि उसका टेस्ट चला जाता है, इसलिए मैं 1 चम्मच हींग बाद में डालती हूँ। थोड़ा कम लग रहा है तो थोड़ा और डाल देते हैं, तो इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है और डाइजेशन में भी अच्छा होता है। और 1 चम्मच मैं कस्तूरी मेथी डालती हूँ, इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है दाल में। और इसे मसल के, कस्तूरी मेथी कभी भी हाथ से मसल के डालिए तो इसका टेस्ट और भी बढ़ जाता है।
बाद में इसे थोड़ा सा भून के फिर मसाले डालती हूँ। 1 चम्मच मिर्ची पाउडर डाल देती हूँ और हाफ
चम्मच अमचूर पाउडर और आधा चम्मच इसमें गरम मसाला डालने के बाद इसमें घी, पहले मैं घी नहीं डाली हूँ फ्रेंड्स क्योंकि टेस्ट घी का बाद में बहुत अच्छा आता है, इसलिए मैं 2 चम्मच भर के इसमें घी डाली हूँ क्योंकि चने के दाल में घी का टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है। तो ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो डाल सकते हैं या नहीं डाल भी सकते हैं। और ये दाल उसके बाद जो पका हुआ दाल है ये डाल के चला के और फिर इसके अंदर पानी डालेंगे। थोड़ा सा चला लेते हैं इसके साथ में और फिर आप इसमें 2 कप पानी डाल दीजिए ताकि ये पतला हो जाए और खाने लायक हो जाए। अभी इसमें लास्ट में ये जब बॉईल हो जाएगा तो इसमें धनिया डालेंगे। हरा धनिया काट के बारीक 2 चम्मच में डाल देती हूँ, इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा हो जाता है। और ये देखिए, ये डालने के बाद 2 मिनट के लिए बॉईल करेंगे। बॉईल करने के बाद गैस बंद कर देंगे। ये देखिए अभी ये बॉईल होना स्टार्ट हो गया है, ये बॉईल हो रहा है। अभी इसका गैस बंद कर देंगे।
दाल तो तैयार हो गया। अब पकवान बनाते हैं। पकवान बनाने के लिए जो मैं आटा ढक के रखी थी उसे थोड़ा सा मसल लेते हैं ताकि मैदा
फूल गया है तो इस तरह से मसल के और इसे छोटे छोटे पेड़े बना लेते हैं। ये देखिए इतना छोटे छोटा पेड़ा बनाना है। पहले पेड़ा बना के रख लेंगे और इस तरह से बना के रख ली मैं पेड़ा। और इसे आप हल्का सा तेल लगा के चकला पे और इसे पतला पूड़ी बनाना है। जैसे आप चपाती बनाते हैं ना, उसी तरह से इसे चपाती की तरह बेलना है। ये देखिए, आप चाहे तो हल्का सा तेल लगा सकते हैं बीच बीच में अगर चिटकता है तो। वैसे इसके अंदर तो काफ़ी मोयम है तो चिटकने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी इसकी। ये देखिए इस तरह से एकदम पतला, ज़्यादा मोटा नहीं होना चाहिए क्योंकि वो। और इसे प्रिक कर लेंगे कोई भी फोक के सहायता से, इसे पूरे तरह से होल कर देंगे ताकि ये फूले नहीं। फूलने से ये सॉफ्ट हो जाएगा। जब ये नहीं फूलेगा तो ये एकदम क्रिस्पी बनेगा क्योंकि पकवान एकदम क्रिस्पी होता है। और ये तेल गरम हो गया है और ये मैं इसमें डाल देती हूँ और इसे दबा दबा के पकाना है इस तरह से, ये फूलना नहीं चाहिए। देखिए इसे दबा दबा के आप करेंगे। धीमी आंच रखना है, आंच को तेज़ नहीं रखना है क्योंकि ये बहुत जल्दी जल जाएगा, मैदा बहुत जल्दी कलर डार्क हो जाता है। तो इसे एकदम लाइट पिंक धीमी आंच पे एक पकवान बनाने में कम से कम आपको 2-3 मिनट लग जाएंगे। तो इस तरह से आपको धीमी आंच पे ही इसे पकाना है।
और दबा दबा के इस तरह से पकाना है। ये देखिए इस तरह से ये कड़क होने लगा है और कलर भी अभी लाइट ब्राउन हो गया है एकदम। अभी इसे तेल झाड़ के निकाल लेंगे, जितना भी तेल है इसके एक्स्ट्रा वो निकाल के और एक प्लेट के ऊपर रख देंगे। और दूसरी की तैयारी भी करके इसी तरह से सारा पकवान बना लेंगे। और ये देखिए मेरा ये दूसरा भी तैयार है, इसे भी तल लेते हैं इसी तरह से दबा दबा के इस तरह से, और ये तैयार हो जाएगा। ये देखिए ये भी तैयार हो गया। इस तरह से इसे भी तल लेते हैं। और ये भी तैयार हो गया। और इस तरह से सारे पकवान मैं बना लेती हूँ और फिर आपको दिखाती हूँ। ये देखिए ये भी रख ली इसको बना के, कलर कितना प्यारा लग रहा है। इस तरह से देखिए ये सारा पकवान बन के तैयार है मेरा। ये अभी ये देखिए सारा पकवान इतने 4 कटोरी का इतना पकवान बन के तैयार हो गया है। अभी सर्व करते हैं dal pakwan और साथ में ऑनियन चटनी, ग्रीन चटनी और ग्रीन चिली। ये है सिंधी खाना, बहुत ही टेस्टी है फ्रेंड्स, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा इसे।